मित्रो आचार्य चानक्य के अनुसार विपत्ती के समय में आप जानवरों से भी सीख ले सकते हैं। यदि आप किसी मुश्किल काम में फस गए हैं, तो ऐसे विकट समय में कुट्टे से कुछ बातें सीख सकते हैं। नमबर एक संतुष्ट रहना सीखें। मित्रो चानक्य नीती के अनुसार कुट्टे में संतुष्ट भाव होते हैं। जब कुट्टा भूखा होता है तब उसे जो मिल जाए, वह उसी से संतुष्ट हो जाता है। कुट्टा थोड़े में ही खुश हो जाता है। मनुष्य को भी इसी आदत को अपनाना चाहिए। किसी भी चीज की ज्यादा लालच होने पर जीवन अशान्थ हो जाता है। नमबर दो नींद पर स्वयंका नियंत्रन। कुट्ता कितनी भी घरी नींद में हो लेकिन हलकी सी आहट से भी उठ जाता है या चौकन ना हो जाता है। चानक या नीती के अनुसार कुट्ते के समान नींद होने पर आप हमेशा सतर्क रहेंगे और सुरक्षित भी रहेंगे। नमबर तीन निडर बने। मित्रो कुट्ता एक ऐसा जानवर है जो निडर्ता के साथ अपने मालिक के लिए लड़ सकता है। अपने मालिक की सुरक्षा के लिए कुट्ता हर मुसीबत का डटकर मुकाबला करता है। मनुष्य को कुट्ते से यह गुन जरूर सीखना चाहिए और हर मुसीबत का डटकर सामना करना चाहिए। नमबर 4. वफादार रहें. कुत्ते को जानवरों में सबसे ज्यादा वफादार माना जाता है. मनुश्य को भी कुत्ते से वफादार और निष्ठावान बनने के गुन सीखना चाहिए. अपने जीवन में निश्ठावान रहने से हर काम में जल्द सफलता मिलेगी और आप उन पर जल्द भरोसा भी करेंगे तो मित्रो हमें आशा है कि आपको आज की प्रस्तुती पसंद आई होगी पसंद आई हो तो लाइक शेर और संपूर्ण ग्यान भंडार यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद